दोस्तों, इस वीडियो में एक ऐसे eps 95 पेंशन धारक के बारे में बात करेंगे जिन्होंने रोते हुए एक ऐसा मैसेज लिखा है जिसे पढ़ने के बाद आपका भी दिल पसीना पसीना हो जाएगा। इसलिए दोस्तों, यदि आप एक eps 95 पेंशन धारक हैं तो इनके मैसेज को आपको ज़रूर पढ़ना चाहिए। तो दोस्तों, इनके मैसेज को पढ़ने से पहले सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं इनके मैसेज के बारे में। दोस्तों, ये जो पेंशन धारक हैं इनका नाम रघुवीर सिंह है और ये हरियाणा के रहने वाले हैं। इन्होंने लिखा है कि अशोक रावत जी, आप बहुत संघर्ष कर रहे हैं, भगवान आपको लंबी उम्र दे ताकि आप रिटायरमेंट कर्मचारियों को उनका हक दिला सकें। बेचारे हर रोज़ अनेकों कर्मचारी भूखे मर रहे हैं जिनको मात्र 2500 रुपये महीना पेंशन मिलती है, वे कैसे अपना और अपने परिवार का गुजारा करते होंगे। इन नेताओं को शर्म नहीं आती है और ना ही प्रधानमंत्री जी को शर्म आती है कि ये बेचारे कर्मचारी इतनी कम पेंशन में अपने बच्चों का पेट कैसे पालते होंगे। सरकार को eps 95 पेंशनर्स की पेंशन को शीघ्र ही बढ़ाना चाहिए। और इन्होंने बताया कि मैं एक रिटायरमेंट epfo कर्मचारी हूं और मुझे अभी अड़तीस सौ बाईस रुपये पर महीने ही पेंशन मिल रही है। मैंने अभी तक बच्चों की शादी भी नहीं की है। और इन्होंने कहा कि हम जानते हैं कि हम अपना और अपने परिवार का कैसे गुजारा कर रहे हैं, हम एक तरीके से घुट घुट के मर रहे हैं। तो दोस्तों, ये था इन भाई साहब का मैसेज। वैसे मुझे पता है कि ये किसी एक पेंशन धारक का हाल नहीं है, सभी पेंशनर्स इसी हालात में अपना जीवन यापन कर रहे हैं। मेरी इस वीडियो के माध्यम से सरकार से यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ जल्द से जल्द इनकी पेंशन में बढ़ोतरी की जाए।